नमस्कार सभी को, आज हम अम्ल, क्षार और लवण के बारे में अध्ययन करेंगे। सर्वप्रथम अम्ल, क्षार और लवण का तुलनात्मक अध्ययन करते हैं। अम्ल वे पदार्थ होते हैं जो स्वाद में खट्टे होते हैं, क्षार स्वाद में कड़वे होते हैं और लवण जो होते हैं स्वाद में नमकीन होते हैं। अम्ल नीले लिटमस पत्र को लाल कर देते हैं, इसे हम अनिल शब्द से याद कर सकते हैं। अ से अम्ल, नी से नीला, ल से लाल। क्षार जो होते हैं वो लाल लिटमस पत्र को नीला करते हैं, इसे हम छालानी शब्द से याद कर सकते हैं। छा से क्षार, ला से लाल, नी से नीला। जबकि लवण जो होते हैं वो लिटमस पत्र के रंग में परिवर्तन नहीं करते। अम्ल विद्युत के चालक होते हैं, क्षार भी विद्युत के चालक होते हैं और लवण भी विद्युत के चालक होते हैं। अम्ल अपने जलीय विलयन में H plus ion या हाइड्रोजन आयन देते हैं, क्षार अपने जलीय विलयन में हाइड्रोक्सिल आयन या OH माइनस आयन देते हैं और लवण जो होते हैं वो जल में क्रिया करके अम्ल और क्षार बनाते हैं। अम्ल के कुछ उदाहरण हैं सिरका, दही, H C L, H two S O four, इमली आदि। क्षार के कुछ उदाहरण हैं साबुन, K O H, N O H आदि। और लवण के कुछ उदाहरण हैं N A two C O three, N A C L आदि। प्रबल अम्ल में एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, H N O three nitric अम्ल, H two S O four sulphuric अम्ल आते हैं। दुर्बल अम्ल में H C W H formic अम्ल, C S three C W H acetic अम्ल, H two C O three carbonic अम्ल आते हैं। प्रबल क्षार में N O H sodium hydroxide, K O H potassium hydroxide आते हैं। दुर्बल क्षार में N H four O H ammonium hydroxide, C O H का ऑल्टोइज, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और ए एल ओ एच का अल्ट्राइज एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड आते हैं। अम्ल के प्राकृतिक स्रोत के बारे में बात करें तो जितने भी सिट्रस फ्रूट होते हैं, नींबू, संतरा, मौसमी, पाइनएप्पल आदि में सिट्रिक अम्ल पाया जाता है। टमाटर में एस्कॉर्बिक अम्ल, अंगूर में टार्ट्रिक अम्ल, दूध तथा दही में लैक्टिक अम्ल, इमली में टार्ट्रिक अम्ल और सेब में मेलिक अम्ल और सिरका जो होता है वो एसिटिक अम्ल पाया जाता है। कीटों के डंक में फॉर्मिक अम्ल पाया जाता है। उदासीनीकरण अभिक्रिया, अम्ल और क्षार आपस में क्रिया करके लवण और जल बनाते हैं। साथ में इस अभिक्रिया के दौरान ऊष्मा मुक्त होती है। इस अभिक्रिया को उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं और जो ऊष्मा मुक्त होती है उसे उदासीनीकरण ऊष्मा कहते हैं। अम्ल और क्षार की क्रिया हुई और क्रिया से लवण और जल बन गया और साथ में इस क्रिया के दौरान जो ऊष्मा जो होती है वो मुक्त होती है। उदाहरण के लिए एच सी एल अम्ल है, एन ए ओ एच क्षार है और इनकी क्रिया से एन ए सी एल लवण और एच टू ओ जल बनेगा और ऊष्मा उत्सर्जित होगी। तो ये उदासीनीकरण अभिक्रिया हुई। प्रबल अम्ल तथा प्रबल क्षार से बने लवण उदासीन प्रकृति के, प्रबल अम्ल तथा दुर्बल क्षार से बने लवण अम्लीय प्रकृति के तथा दुर्बल अम्ल तथा प्रबल क्षार से बने जो लवण होते हैं वो क्षारीय प्रकृति के होते हैं। और दुर्बल अम्ल और दुर्बल क्षार से जो बने लवण होते हैं वो भी उदासीन प्रकृति के होते हैं।
अम्ल और क्षार की परिभाषा के लिए कई वैज्ञानिकों ने संकल्पना दी, जिससे, जिसमें सबसे पहले आरेनियस अम्ल व क्षार की परिभाषा सर्वप्रथम अठारह सौ सत्तासी ईस्वी में आरेनियस ने इस प्रकार दी कि वे पदार्थ जो जलीय विलयन में अपघटित होकर hydrogen ion H plus ion देते हैं वो अम्ल होते हैं, और जो पदार्थ अपने जलीय विलयन में अपघटित होकर हाइड्रोक्सिल आयन या ओ एच माइनस आयन देते हैं वो क्या होते हैं, क्षार होते हैं। अम्ल के उदाहरण एच सी एल जो होता है वो जलीय विलयन में H plus ion hydrogen ion देता है और सी एल माइनस आयन देता है। एच एन ओ थ्री जो है वो अपने जलीय विलयन में H plus hydrogen ion देता है और N O three minus ion देता है। क्षार के उदाहरण में के ओ एच जो है अपने जलीय विलयन में के प्लस और O H minus hydroxyl ion देता है। एन ओ एच जो है वो भी अपने जलीय विलयन में अपघटित होकर एन ए प्लस और ओ एच माइनस आयन यानी कि हाइड्रोक्सिल आयन देता है। आरेनियस के बाद में अम्ल क्षार की ब्रोंस्टेड लोरी संकल्पना। अम्लों एवं क्षारों की यह परिभाषा डेनिश रसायनज्ञ जोहान्स ब्रोंस्टेड तथा अंग्रेज रसायनज्ञ थॉमस एम लोरी ने दी। ब्रोंस्टेड लोरी के अनुसार अम्ल जो होते हैं वो प्रोटॉन दाता होते हैं और क्षार जो होते हैं वो प्रोटॉन ग्राही होते हैं। यहाँ प्रोटॉन का तात्पर्य है एच प्लस आयन, क्योंकि एच प्लस आयन जो होते हैं वो प्रोटॉन के बराबर ही होते हैं। एच ए और बी जो हैं वो दो यौगिक हैं, ये आपस में क्रिया करके ए माइनस और एच बी प्लस दो नए पदार्थ बना रहे हैं। एच ए जो है वो एच प्लस आयन या प्रोटॉन त्याग कर ए माइनस आयन बनाता है और बी जो है वो एच प्लस आयन या प्रोटॉन ग्रहण करके एच बी प्लस बनाता है। चूँकि एच ए ने प्रोटॉन का त्याग किया इसलिए ये ब्रोंस्टेड अम्ल हुआ और बी ने प्रोटॉन का, प्रोटॉन को ग्रहण किया इसलिए ये ब्रोंस्टेड क्षार हुआ। ब्रोंस्टेड अम्ल जो होते हैं वो प्रोटॉन को त्याग कर संयुग्मी क्षार बनाते हैं और ब्रोंस्टेड क्षार जो होते हैं वो प्रोटॉन को ग्रहण करके संयुग्मी अम्ल बनाते हैं। अब ये उदाहरण है एच सी एल और एच टू ओ की क्रिया हो रही है और इससे सी एल माइनस और H three O plus ion बन रहे हैं। एच सी एल ने प्रोटॉन को त्याग दिया और सी एल माइनस आयन बनाया, इसलिए एच सी एल क्या है, अम्ल है। एच टू ओ ने प्रोटॉन ग्रहण किया और एच थ्री ओ प्लस बनाया, इसलिए एच टू ओ क्या है, क्षार है। दूसरे उदाहरण में एच टू ओ की एन एच थ्री से क्रिया हो रही है और इसके फलस्वरूप एन एच फोर प्लस और ओ एच माइनस आयन बने। एच टू ओ ने प्रोटॉन का त्याग किया, प्रोटॉन त्याग कर इसने क्या बनाया, ओ एच माइनस आयन बनाया, इसलिए एच टू ओ क्या है, अम्ल है। और एन एच थ्री जो है इसने प्रोटॉन ग्रहण किया और प्रोटॉन ग्रहण करके N H four plus ion बनाया, इसलिए ये क्षार है।
अब है अम्ल क्षार की लुईस संकल्पना। सन 1923 में लुईस ने नई संकल्पना दी जिसके अनुसार अम्ल वे पदार्थ होते हैं जो इलेक्ट्रॉन युग्म ग्रहण करते हैं और क्षार वे पदार्थ होते हैं जो इलेक्ट्रॉन युग्म त्यागते हैं। यहाँ पे ये ध्यान रखिए कि ये पहली संकल्पना है जिसमें जो ग्रहण कर रहा है वो वो क्या है? अम्ल है, और जो त्याग रहा है वो क्या है? क्षार है। इलेक्ट्रॉन युग्म का तात्पर्य होता है इलेक्ट्रॉन का जोड़ा। अब इसको उदाहरण से समझते हैं बी एफ थ्री और N S three. N S three जो है इसमें एकांकी इलेक्ट्रॉन युग्म पाया जाता है। एन एस थ्री एकांकी इलेक्ट्रॉन युग्म को त्याग देता है जिसको बी एफ थ्री ग्रहण कर लेता है। बी एफ थ्री ने इलेक्ट्रॉन युग्म ग्रहण किया इसलिए ये लुईस अम्ल है। एन एस थ्री ने इलेक्ट्रॉन युग्म त्याग दिया इसलिए ये लुईस क्षार है। और इलेक्ट्रॉन के आदान प्रदान से नया यौगिक बनता है जिसमें बी एफ थ्री और एन एस थ्री जो है वो दोनों आपस में एक तीर के निशान से जुड़ जाते हैं। ये तीर का जो निशान है ये उपसहसंयोजक बंध को प्रदर्शित करता है। साधारणतः जो धनायन होते हैं या जिनका वे यौगिक जिनका अष्टक अपूर्ण होता है या जिनमें इलेक्ट्रॉन की कमी होती है वे लुईस अम्ल होते हैं, जैसे B F three, A L C L three, M G two plus, N A plus आदि। और साधारणतया जो इलेक्ट्रॉन धनी होते हैं जिनमें एकांक इलेक्ट्रॉन युग्म पाया जाता है और जो ऋणायन होते हैं वो लुईस क्षार होते हैं। जैसे उदाहरण के लिए एच टू ओ और एन एच थ्री दोनों में एकांकी इलेक्ट्रॉन युग्म पाया जाता है इसलिए ये लुईस क्षार है। ओ एस माइनस और सी एल माइनस जो है ये भी लुईस क्षार है। अंत में रिवीजन के रूप में आर्हेनियस के अनुसार अम्ल जलीय विलयन में एच प्लस आयन देते हैं, क्षार जलीय विलयन में हाइड्रोक्सिल आयन देते हैं। ब्रोंस्टेड लोरी के अनुसार अम्ल प्रोटॉन दाता होते हैं, एच प्लस दाता होते हैं और क्षार जो होते हैं वो प्रोटॉन ग्राही होते हैं, यानी कि एच प्लस आयन ग्रहण करते हैं। लुईस के अनुसार अम्ल इलेक्ट्रॉन ग्राही होते हैं, इलेक्ट्रॉन युग्म ग्रहण करते हैं और जो क्षार होते हैं वो इलेक्ट्रॉन दाता होते हैं, यानी कि इलेक्ट्रॉन युग्म त्यागते हैं। तो इस प्रकार से हमने अम्ल, क्षार और लवण की तुलनात्मक अध्ययन किया। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।